आज में वेर कर रही हूँ यह काची पुरम सिल्क सारी मैच किया है इस ब्रोकेट ब्लाउस के साथ शेप वेर सैंडल लाइट जूलरी विद लाइट मेकब और बस राइट साइड से टक करते हुए एक राउंड लेना है और आप पल्लो के टेंपररी प्री ब्लीट बनाना है आज जिस तरह से मैं आपको ड्री पिंग बता रही हू हूँ वो बीग नर्स के लिए तो बहुत ही सब्सक्राइब वेर करना तो अगर आप इस तरह के से वेर करोगे तो बहुत ही इस बाट बद के लिए अब मैं temporary पल्लू प्लीट्स बना के shoulder पे रख रही हूँ पल्लू length आप अपने choice के according रख सकते हो अगर आपको लंबी पल्लू रखना पसंद है तो आप लंबी रखो जैसा कि मैं रख रही हूँ जादा elegant दिखता है, जादा beautiful दिखता है और आप मैं वेस के पलीट्स बनाऊँगी तो सबसे पहले ये shape देते हुए बिल्कुल tight यहाँ पिन लगा के secure कर ले और आप एक-एक पलीट को equal बनाए perfect होना चाहिए और बहुत ही equal होना चाहिए तो बहुत ही ज़्यादा neat लुकाएगा बनाते राइम अगर आप perfection का ध्यान रखेंगे तो आपको बाद में problem नहीं होगी उसे set करने में तो एक-एक प्रीट्स सही लें इस तरह से लेते जाएं और हाथ से प्रेस करते जाएं जब सारी प्रीट्स बन जाएं तो चेक करके set कर लें और पिन करके बिल्कुल mid में टक कर लें जो भी extra part हो उसे back side में टक कर लें तो बिल्कुल साफ सुत्रा दिखेगा अब पलू को set करना है और उसके लिए बहुत ज़रूरी है ऐसे border वाली सारी के border को सीधा और सही रखना और border के साथ perfect way में पलू को back side में बिन करके मेरी तरह set कर लें अब अगर आपको slim देखना है ऐसे वाली खेट ना कर लें फ्लाफी सारी में भी तो यहां आप कुछ प्लीट्स बनाएं और साइड में एक पिन लगा के हाथ में पल्लू को इस तरह से प्लेस करें आप देख सकते हैं कि कितना सहे लुक मिल गया मुझे और एक ही क्लीट पॉफेक्टली बन गया तो इस तरीके से आप जब सारी ड्रेप करोगे तो बहुत ही अच्छा दिखेगा और बिल्कुल परफेक्ट प्लीट्स मिलेंगे अब चाहें तो स्ट्रेटनर से प्रेस कर सकते हो हर प्लीट को मतलब वेस्ट के प्लीट और आचल को तो कढ़ी सकते हो तो और भी परफेक्ट दिखेगा वह और भी परफेक्ट प्ल झाल झाल झाल